तो यूके जहां पर दुबारा से लगातार बच्चों का क्रेज बढ़ता जा रहा है और इस क्रेज के बीच में एक और यूनिवर्स्टी ने दरवाजे आपके लिए खोल दिये हैं दरवाजे पहले से खुले हैं बट और असानी से आपको एंट्री शुरू कर दिये हैं यह यूनिवर्स्टी है पहले मैंने बताई थी डिमॉनफोर्ड यूनिवर्स्टी जिसमें पूरा वीडियो कलका पड़ा हुआ है आप जाके देख लो यह है विन्चेस्टर यूनिवर्स्टी विन्चेस्टर यूनिवर्स्टी ने बड़ा ओफर यह दिया है कि यहां पर स आइलेट्स जा सकते हो शर्त है कि आपकी जो प्लस टू थी उसमें आपके 70% इंग्लिश में होने चाहे वो पंजाब बोर्ड से प्लस टू थी, हर्याना बोर्ड थी, डेली बोर्ड थी, जम्मू बोर्ड थी या CBSC थी, ICSC थी, कोई भी बोर्ड से अगर आपके 70% हैं इंग्ल मावजूद भी, मतलब जिन बच्चों ने 2014 में ग्रेजुईशन किये वो बच्चे भी आज की लेट में जा सकते हैं, और सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होगा कि आपका पहले इंटर्व्यू होगा, फिर फीस ट्रांसफर होगी, तो यहां पर दूसरी यूनिवरस्टी की कि आपने यूनिवरस्टी को फीस दे दी, फिर आपका इंटर्व्यू आया, इंटर्व्यू रिजेक्ट हो गया, तो आपके पैसे अटक गए, अब वो एक डिड़ महिने बाद आएंगे, नहीं, यहां कुछ नहीं होगा, यहां पहले आपका इंटर्व्यू होगा, उसके आपको यूनिवरस्टी फीस पे करनी है, बाकी की फाइल प्रेपरेशन करनी है, लेकिन इसकी जो रिक्रूट्मेंट है दोस्तों, वो सिरफ नेक्स्ट वीक डेडलाइन है, इसकी अगले संडे, यह वाले नहीं, इससे नेक्स्ट वाले संडे, मतलब तकरीबन चार-पांच तरीक तक यह यूनिवरस्टी रिकूट्मेंट बंद कर देगी, तो जो बच्चे यूके के लिए अपनी अप्लिकेशन लगाना चाहते हैं, मास्टर्स में लगाना चाहते हैं, लंबे गैप के साथ और बिना आल्स के लगाना चाहते हैं, तो उनके लिए यह एक बड़ी उ प्रॉडवे तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा हकीकत दी उडा